हेलो बच्चों, क्या हाल चाल है आप लोगों का? तो आज बारी है Revision lecture नंबर 21 की। हम स्टार्ट करने वाले हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन। अगेन इस यूनिट की जो वेटेज है वो है 8 मार्क्स। आसान यूनिट है, बहुत सारे क्वेश्चंस की मैं प्रैक्टिस करवाऊंगा, फॉर्मूला बेस्ड है, थोड़े से कंसेप्चुअल आते हैं। अगेन फिर मैं इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की भी एक वीडियो बना दूंगा, उसी पैटर्न पे करते रहना, बढ़िया से मार्क्स आएंगे। 8 डेज का आप लोगों को वैसे भी गैप मिला है फिजिक्स में, तो बढ़िया से प्रिपरेशन हो सकती है, बहुत ज़बरदस्त तरीके से आप इस एग्जाम को फोड़ सकते हो। चलो स्टार्ट करते हैं बच्चों। ईएमआई के पहले कुछ जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट फॉर्मूलेज हैं, कंसेप्ट्स हैं। देखो ईएमआई के सबसे पहले जो कंसेप्ट्स हैं डिस्कस, थोड़े से मैं आपको इंट्रो दे देता हूँ कि ऐसे ऐसे ये चीज़ है, इसका ये फॉर्मूला है, उन्हें लगाते रहेंगे और चीज़ें समझ आती रहेंगी। पहले तो अपना है फैराडेज लॉ। सबसे पहले क्या आता है अपना फैराडेज लॉ। फैराडे लॉ का बहुत सिंपल सा फंडा रहता है कि यार किसी भी सर्किट के अक्रॉस अगर ईएमएफ जनरेट हो रहा है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल रहता है कि इसके rate of change of flux के। सीधा सा होता है ये आपका फैराडेज लॉ, राइट। इसके बाद आता है आपका lenz law. Lenz law ने भी यही कहा था, लेकिन उन्होंने ना यार एक चीज और बोली कि E is equal to minus d phi by d t. इस केस में आप मॉड लगा सकते हो फैराडे के केस में, क्योंकि उन्होंने डायरेक्शन के बारे में कुछ नहीं बताया। बट जो आपके लेंजेस हैं उन्होंने बोला यार जो ईएमएफ प्रोड्यूस होता है वो अपने कॉज को अपोज करता है, अपने कॉज को अपोज करता है कि जिसकी वजह से ईएमएफ बन रहा है, ईएमएफ चाहता है वही चीज क्या हो जाए, कम हो जाए। ये भी फंडा है, है तो है, बताएंगे इसका। एनर्जी कंजर्वेशन में ये चीज़ आती है, एनर्जी कंजर्वेशन प्रिंसिपल को फॉलो करवाने के लिए ये चीज़ लगती है, समझाऊंगा अभी क्या होता है। ये भी लग गया, माइनस साइन डिनोट करता है, अपने कॉज को वो अपोज कर रहा है। उसके बाद अपना छोटा मोटा कंसेप्ट रहता है, एक फॉर्मूला ईएमएफ का ही होता है, E is equals to B L V. ये कब लगता है? जब आपकी कोई लेंथ की रॉड, कोई कंडक्टिंग मटेरियल किसी मैग्नेटिक फील्ड में एंटर करती है किसी वेलोसिटी से, तो जो वो ईएमएफ जनरेट होता है उसके अक्रॉस वो होता है E equals to B L V. Simple funda है, इसलिए थोड़ा सा दो चार मिनट ले रहा हूं मैं आप लोगों के, ताकि आप लोग ये सारी चीज़ें अभी समझ जाओ। ये सारी इंप्लीमेंट करेंगे, क्वेश्चन बनाएंगे फटाफट से, ताकि आप लोगों को रिवाइज हो जाए, हाँ ये करा था, ये करा था, ठीक है। उसके बाद बात आती है आपकी किस चीज़ की, self induction. Self induction, self induction का फॉर्मूला कहां से आया था? हमें पता है phi is proportional to I. जितना ज़्यादा करंट के अंदर वेरिएशन आती है, करंट जितना ज़्यादा चेंज होता है या फ्लो करता है, उतना ही आपका क्या बनता है, फ्लक्स। यहां से फिर एक एक्सप्रेशन आया था phi is equals to L I. हमने क्या किया था, एक छोटी सी कॉइल ली थी ऐसे कुछ, ये कुछ कॉइल ली थी, इसके अक्रॉस कोई सोर्स कनेक्ट किया, ठीक है, समझ आती है इतनी बात। और सोर्स भी कौन सा, डायरेक्ट करंट का, अभी ऑल्टरनेटिंग पे हम आए नहीं है, ऐसे कुछ है। ये एल है तो इसके अक्रॉस जो भी फ्लक्स वगैरह जनरेट होगा वो करंट पे डिपेंड करता है कितना करंट यहाँ से वहां जाएगा। एल होता है इस वायर का, बोलते हैं उसे coefficient of self induction. Coefficient of self induction phenomena क्या होता है, यहां से करंट फ्लो कर रहा है इधर, तो जो इसके अंदर ईएमएफ बनेगा उसकी वजह से जो इंड्यूस्ड करंट आता है वो अपोजिट डायरेक्शन में बनता है, ऐसे आई इंड्यूस्ड अपोजिट डायरेक्शन में अपने कॉज को क्या कर रहा है, अपोज। ईएमएफ किस वजह से बना, या कह सकते हो इंड्यूस करंट किस वजह से आएगा, जब इसके अक्रॉस करंट जाएगा। मानते हो ये चीज, करंट जितना जा रहा है वो उसको अपोज कर रहा है, क्योंकि करंट जितना जाएगा उतना इंड्यूस करंट बनेगा, और इंड्यूस्ड करंट अपने ही कॉज को अपोज कर रहा है, वो बनता है जब करंट आता है। लेकिन यार वो आते हुए करंट को ही अपोज करने लग गया तो धीरे धीरे खुद भी कम होएगा, वही पंगा पड़ता है इसके अंदर भी। तो यही रहता है पंगा भी, क्या मतलब कंसेप्ट तैयार करना तो है अपन को, ये आता है। और एक फॉर्मूला और है, mu naught N square A by L, सारे यूज करेंगे अभी हम, देखना। और आता है आपका, फिर क्या आता है, म्यूचुअल इंडक्शन। म्यूचुअल इंडक्शन, इन सब कंसेप्ट के ऊपर आज हम क्वेश्चंस डिस्कस करने वाले हैं। म्यूचुअल इंडक्शन अगेन एक फॉर्मूला तो phi equals to M I हो जाता है, अपनी दो कॉइल्स होती हैं इसके, म्यूचुअल मतलब एक की वजह से दूसरे के अंदर ईएमएफ इंड्यूस हो जाना, ठीक है। और एक फॉर्मूला ये है म्यू नॉट, दो कॉइल्स हैं, दोनों के डिफरेंट नंबर ऑफ टर्न्स हैं, mu naught N one N two A one upon L. एक फंडा याद रखना बच्चों यहाँ पे हमेशा, यहाँ पे ना आपकी दो कॉइल्स होती हैं। चलो मैं छोटा सा ड्रॉ करके आप लोगों को एक्सप्लेन कर देता हूँ क्या फंडा रहता है। ये कुछ ऐसी होती है एक कॉइल, एक छोटी सी दू, एक दूसरी कॉइल ऐसे है। आप देखोगे इन दोनों का ये एक छोटी कॉइल एक बड़ी कॉइल, ठीक है, कोएक्सियली दे आर प्लेस्ड, एक दूसरे एक दूसरे के साथ इनका एक्सिस क्या लाई कर रहा है, कोएक्सियल सेम एक्सिस। तो जो भी आपका फाइनल ये म्यूचुअल इंडक्शन का कॉफिशिएंट निकलता है ना, उसमें हमेशा एक चीज याद रखना, जिसका भी एरिया कम होगा कॉइल का उसका एरिया कंसिडर करना है। ये कंसेप्ट याद रखना है आप लोगों को, ठीक है। रिवीजन करवा रहा हूं तो बहुत ज्यादा डेप्थ में नहीं जाऊंगा, इतना याद रखो आप लोग कि मुद्दे की बात जो आपको चाहिए सीधी सी, बहुत आगे तक बता सकता हूं नहीं काम आएगा, आपको जो बता रहा हूं इतना याद रखो। ए वन आपको याद रखना होगा, छोटे वाले का एरिया होगा, लिख देता हूं यहां पे area of smaller loop, smaller coil लिखो, स्मॉल कॉइल, जो मर्जी लिखो, मैंने लिख दिया एरिया ऑफ स्मॉलर कॉइल। बस ये सारे के सारे कंसेप्ट पे आप क्वेश्चन करेंगे। यूनिट्स इसकी बच्चों हेनरी रहती है, अभी हम डिस्कस और भी कर लेंगे यूनिट क्या रहती है, हेनरी। अब स्टार्ट करते हैं बच्चों क्वेश्चंस। चलो ये हो गया अपना कंसेप्ट, हो गया आप लोगों को चार पांच मिनट जितने भी मेरे को नहीं पता कितना टाइम लगा, उसके अंदर सारे के सारे मैंने आपको रिकॉल करवा दिया। ईएमआई के अंदर ये, ये, ये ऐसे ऐसे रहती हैं चीज़ें, ठीक है। अब आपको क्वेश्चन करने में मजा आएगा। फर्स्ट क्वेश्चन 2015 का आपके सामने आ गया होगा। देखो वही चीज़, state Faraday's law of electromagnetic induction, already I have already mentioned here, ठीक है, तो बताने की जरूरत नहीं होनी चाहिए क्या है ये चीज़, मैंने लिख दिया है। अब उसके बाद वो कहता है explain with the help of suitable example how can we show that Lenz's law is consequence of principle of conservation of energy. कहा था ना आप लोगों को अभी बोला था कि lenz law अपने कॉज को अपोज करता है तो वो एनर्जी कंजर्वेशन को फॉलो करता है। कैसे? Let me explain. Energy conservation principle क्या बोलता है बच्चों? एनर्जी कंजर्वेशन प्रिंसिपल बोलता है कि पूरे किसी सिस्टम की टोटल एनर्जी रहनी चाहिए कांस्टेंट। अब एक बुकिश लाइन आपको पता है, energy can neither be created, आगे हो गया आपके सामने, दो आपने आपके दिमाग में आ चुकी है, nor be destroyed, but can it can be transformed from one form to another, ठीक है, एक फॉर्म से दूसरी फॉर्म में जा सकती है। यहां पे भी यही फंडा होता है lenz law के अंदर। कैसे? देखो एक अपनी कॉइल है, यहां पे मैंने कुछ गैल्वेनोमीटर कनेक्ट कर दिया, galvanometer basically will detect the presence of current, ठीक है। यहां से एक नॉर्थ साउथ एक बार मैग्नेट को इधर लेके आ रहे हैं, हमें पता है इसके अंदर करंट इंड्यूस होगा। कैसे होता है ये भी बता देता हूं। ये कुछ कॉइल है, ये आ रहा है आपका नॉर्थ पोल, इसके अंदर करंट ऐसे बनने वाला है बच्चों, ये ऐसे, ये इधर, क्योंकि मेरे को तो रूल पता है, मेरे को, मैं तो बता रहा हूँ, फिर आपको समझाऊंगा कैसे ये ऐसे बन रहा है, ठीक है, समझ आता है। lenz law के कंजर्वेशन समझा रहा हूँ। ये इधर बेसिकली अगर मैं इसे ऐसे करूँ, ये देखो मैंने ऐसे बोला, इसे ऐसे करूंगा तो it is anti clockwise, right. ये एंटी क्लॉकवाइज है और थंब जहाँ पॉइंट करता है हमेशा वहां नॉर्थ पोल बनता है। तो यहाँ क्या बना आपका नॉर्थ पोल, यहाँ बना south pole, current must be in anti clockwise direction, ठीक है, ये समझ आती है। lenz law तो ये कहता है अपने कॉज को क्या करे, अपोज करे। ये इंड्यूस करंट है, ये किस वजह से आया? क्योंकि कॉइल पास, ये सॉरी बार मैग्नेट क्या आ रही थी, पास आ रही थी, ठीक है, समझ आता है। बार मैग्नेट पास आ रही है, करंट बन रहा है, बढ़ रहा है धीरे धीरे, लेकिन साथ के साथ नॉर्थ पोल डेवलप हो गया यार, तो ये नॉर्थ पोल उसे क्या करेगा, रिपेल नहीं करना स्टार्ट कर देगा। जब वो नॉर्थ पोल उसे रिपेल करना स्टार्ट कर देगा तो बेसिकली ये नॉर्थ पोल बना कैसे? जब ये पास आ रहा था, अपने कॉज को क्या करने लग गया, अपोज करने लग गया। कर रहा है ना नहीं कर रहा है? अब इससे कंजर्वेशन का क्या लेना देना समझाते हैं। एक बात बताना, जब आप इसे यहां लेके जा रहे हो, नॉर्थ पोल बनना स्टार्ट हो चुका है, तो आपको पता है रिपल्शन फोर्सेस हैं, we have to do some work against these repulsion forces. North north को रिपेल करना है, आपको अगर इसे और फर्दर इधर लेके जाना है तो आपको कुछ वर्क करवाना पड़ेगा, मानते हो ये चीज़? Mechanical work, because mechanical work क्यों बोल रहा हूँ, आप कुछ मोशन करवा रहे हो, Work related to motion is mechanical work. वो वर्क कराने के बाद आपको इंड्यूस करंट मिल रहा है, इंड्यूस करंट मिलने का मतलब आपको इंड्यूस्ड ईएमएफ मिल रहा है। और आपको पता है ईएमएफ एक एनर्जी ही तो है। कैसे? V is equals to W by Q, work done per unit charge, work done energy, same thing ना। और ये भी तो लिख ही सकते हो, एक ही तो बात हो गई यार, V और E, राइट। तो मैं कह सकता हूँ एनर्जी का ही एक फंडा है यहाँ पे, ये ईएमएफ है, ठीक है। क्या है ये? एनर्जी। तो क्या किया आपने, मैकेनिकल एनर्जी दी, क्या मिल रही है? इलेक्ट्रिकल एनर्जी। अपने आप तो नहीं आती, कुछ काम किया, कुछ वर्क किया आपने, कुछ मैकेनिकल एनर्जी प्रोवाइड करी तो आपको क्या मिल गई? Electrical energy. Energy can neither be created nor be destroyed. ना ही हमने क्रिएट करी ना ही हमने डिस्ट्रॉय करी। ये क्रिएट नहीं हुई है, ये ट्रांसफॉर्म हुई है। कहाँ से? मैकेनिकल से इलेक्ट्रिकल बनी है। ये फंडा याद समझ आता है। अब बात आती है lenz law कैसे करता है, इसको ना कॉन्ट्राडिक्शन से प्रूव करते हैं। इतना समझ आ गया lenz law, हाँ ये फॉलो करवा रहा है, बट वॉयलेट क्यों नहीं कर रहा है, ये चीज़ समझते हैं। एक बात बताओ, lenz law तो यही कहता है ना कि यहाँ अपने कॉज को अपोज करेगा। अगर यहाँ पे नॉर्थ पोल पास आ रहा है तो यहाँ पे भी क्या डेवलप होगा? नॉर्थ पोल ही होगा। अगर मैं इसको कॉन्ट्राडिक्शन पे लेके जाऊँ, मैं कहता हूँ करंट अपोजिट डायरेक्शन में, तो यहाँ तो साउथ बन जाएगा और यहाँ क्या बन जाएगा? नॉर्थ। क्योंकि यार अब करंट ऐसे हो रहा है, देखो ये क्लॉकवाइज कर दिया मैंने, क्लॉकवाइज करा तो ये देखो मेरी थंब इधर पॉइंट कर रहा है, मतलब इधर नॉर्थ इधर साउथ, ये तो अपने आप ही अट्रैक्ट नहीं कर लेगा, हमें तो कोई वर्क करवाने की ज़रूरत ही नहीं है। समझ रहे हो ये चीज़? इस केस में अगर मैं इस बार मैग्नेट को यहाँ ले आऊँ, मुझे कुछ नहीं करना पड़ेगा, अपने आप उधर चला जाएगा। ये अपने आप चले जाने का मतलब पास लेके आओ, थोड़ा सा लेके आओ, तो फोर्सेस ऐसी डेवलप होती हैं कि वो उसके बाद खुद ही खींच लेगा इसे, हमें कुछ वर्क करवाने की नीड नहीं होगी एक टाइम के बाद। तो एक टाइम के बाद जब हम वर्क करवाने की ज़रूरत नहीं होगी, वो अपने आप पुल कर लेगा, तो आपकी एनर्जी मिल जाएगी। क्या आप वर्क करवा रहे हो? आप वर्क नहीं करवा रहे हो, क्योंकि वो खुद पुल कर रहा है उसे अट्रैक्शन फोर्सेस की वजह से। जब आप वर्क नहीं करवा रहे हो, वो उसे पुल कर रहा है, मतलब इसका मोशन हो रहा है, बिल्कुल ठीक, तो ईएमएफ मिलना शुरू हो जाएगा क्योंकि फ्लक्स चेंज होता है। ईएमएफ बेसिकली क्या है? फ्लक्स का change, d phi by d t minus d phi by d t. और फाई क्या होता है? B A cos theta. Phi क्या होता है? बी ए कॉस थीटा नहीं लिखा, लिख दिया आप मैंने। फाई क्या होता है? B A cos theta. Magnetic field तो चेंज हो रही है, जितना जितना पास आएगा मैग्नेटिक फील्ड उस हिसाब से लिंक ज़्यादा करेगी, ऐसा होता ना। ये कुछ फंडा, ये देखो ये देखो ये देखो ये देखो, ये चीज़ समझ आती है अपने को, ठीक है। पास लेके जाओगे मैग्नेटिक फील्ड ज़्यादा लिंक करेगी, मतलब चेंज होने वाला है कुछ, ईएमएफ आ गया, ठीक है। लेकिन उस केस में हम कुछ वर्क नहीं करवा रहे हैं, वो खुद पुल कर रहा है और एनर्जी मिल रही है, मतलब एनर्जी क्रिएट होने लग गई अपने आप। समझो ये चीज़ को, ट्रांसफॉर्म नहीं हो रही, हम तो वर्क कर ही नहीं रहे यार, वो तो अपने आप खींच रहा है, पुल अपने आप कर रहा है ना अट्रैक्शन फोर्सेस की वजह से। तो उस वजह से क्या होता है, ये आपके एनर्जी कंजर्वेशन को, प्रिंसिपल को वायलेट कर रहा है, क्योंकि आपको एनर्जी खुद मिलनी स्टार्ट हो चुकी है बिना किसी वर्क के एक्सपेंशन के, मतलब हमें कोई वर्क नहीं करवाना पड़ा है।
तो हम बता सकते हैं, बोल सकते हैं कि हाँ Lenz's law conservation energy principle को करता है फॉलो। तो ये था सारा का सारा जिसके ऊपर मैंने पूरी कहानी गा दिया है। आई होप आप लोगों को सारी की ये, ये सारी चीज़ें समझ आ गई होंगी। उसके बाद नेक्स्ट बोलता है use the expression for Lorentz force acting on a charge particle. Use बोला सीधा सीधा उसका एक्सप्रेशन का यूज़ करना है और डेरिवेशन है, बेसिकली मैं डेरिवेशन नहीं करने वाला। ईएमएफ का एक्सप्रेशन निकालना होगा। Obtain the expression for induced EMF across the conductor of length L moving with velocity v and magnetic field B acting perpendicular to this. ये है यार बच्चों formula, E is equals to B L B। ये निकालने के लिए बोल रहा है, मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूँ तो बताने की ज़रूरत नहीं होनी चाहिए। आगे आते हैं नेक्स्ट जो है आप लोगों का, आगे क्वेश्चन बड़ा सिंपल है। पहले तो बोलता है explain the meaning of term mutual inductance. Mutual inductance मैं बता चुका हूँ आपको, एक कॉइल के अंदर इंडक्शन होने की वजह से दूसरी कॉइल के अंदर भी सेम फिनोमिना हो जाना, वो म्यूचुअल इंडक्शन है आपका म्यूचुअल। उसके बाद वो कहते हैं दो आपके सर्कुलर कॉइल है कंसेंट्रिक, ये ये कुछ फिनोमिना कह रहा है। दो कॉइल्स हैं आपके, एक ये वाला हो गया, इसे दे दो कॉइल वन, ये वन हो गया, ये आपकी होगी टू। बस वो यही चीज़ पूछ रहा है यार इसके अंदर। फिर एक का रेडियस ज़्यादा एक का कम है, ऑलरेडी मैं बोल चुका हूँ, आपको दिख रहा होगा ये डॉटेड वाले का रेडियस ज़्यादा है और ये डार्क वाले का रेडियस थोड़ा कम है। ये हो गया coaxially with the centres coinciding with इधर, मैंने कहा था सेंटर कोइंसाइड कर रहे होंगे, बस ठीक है, एक्सिस बोला था मैंने। Obtain the expression for mutual inductance, ये रहा, ये लिखना है आपको, ये डिराइव करना है बेसिकली, तो आराम से कर लेना, ये चीज़ हो जानी चाहिए। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Next question is predict the polarity of capacitor in the situation described below. Okay, आपके सामने एक डायग्राम आया, उसमें वो कहता है पोलैरिटी निकालो इस कैपेसिटर की, तो देखते हैं इसमें क्या फंडा है अब। ओके, ऐसा कुछ है, ये एक नॉर्थ पोल, यहाँ पे कुछ ऐसा आया, ये ए एंड ये बी एंड, ठीक है, यहाँ पे आया इसका साउथ पोल, ठीक है, ये साउथ इधर आ गया, ये नॉर्थ इधर आ रहा है। तो आप बताओ ए पे कौन सी चार्ज आएगा और बी पे कौन सा आएगा। बेसिकली पोलैरिटी कैपेसिटर है ना, एक पॉजिटिव होगा और एक आपका क्या होगा नेगेटिव। समझते हैं, देखो बहुत ईजी है यार, ये ऐसे है, हमें करंट दिखाना है ना बेसिकली, करंट से ही तो पता लगेगा क्योंकि करंट जहां से निकलेगा वो पॉजिटिव और जहां पे जाएगा वो नेगेटिव। चलो ये है, मैं कह रहा हूं ये साउथ पोल पास आ रहा है, क्या आ रहा है साउथ पोल, यहां क्लोज एंड पे इस यहां पे कहीं कौन सा पोल डेवलप होना चाहिए, lenz law के अकॉर्डिंग साउथ ही डेवलप होना चाहिए। साउथ डेवलप होने के लिए करंट को तो ऐसे जाना पड़ेगा, करंट गया ऐसे, क्योंकि नॉर्थ इधर हो जाएगा ना, इधर से नॉर्थ आ रहा है। हम क्या चाहते हैं, यहाँ नॉर्थ आए, we basically want this north here south here, ताकि वो अपना काम करे, अपोज करने वाला करेगा, बिल्कुल करेगा। तो करंट ऐसे चाहिए, ये करंट ये ऐसे। अब आपको ऐसे नहीं समझ आता है, ये ऐसे करंट नॉर्थ अपने आप ये साउथ बन जाएगा, ऐसे मतलब लो, कौन सी डायरेक्शन होगी, मैंने ऐसे करके फिर ऐसे कर दिया। ये कौन से डायरेक्शन है बच्चों, ऐसे क्या घूमती है, क्लॉक। तो मेरे को करंट कैसे दिखाना है इसके अंदर, क्लॉकवाइज दिखा दिया क्लॉकवाइज। तो यहां से तो करंट निकला होगा, ये क्या बन गया आपका पॉजिटिव, ये क्या बन गया आपका नेगेटिव। सिंपल, बैटरी में क्या होता है, एक जगह से करंट निकलता है पॉजिटिव से, कहाँ चला जाता है, नेगेटिव के अंदर। तो पोलैरिटी हम बता सकते हैं बड़ा आराम से। तो एक की होगी पॉजिटिव और एक की होगी नेगेटिव, मतलब A is negative, B is positive. तो I hope आपको इतनी चीज समझ आ गई होगी। आगे बढ़े, आप इतना नोट कर लो, फिर नेक्स्ट देखते हैं फटाफट से। I hope आप लोगों ने नोट कर लिया होगा। आगे बढ़ते हैं फटाफट से। नेक्स्ट है आपका, या this one, okay, define self induction कर सकते हो। Obtain the expression for energy stored in an inductor connected across a source of EMF. Energy का फॉर्मूला पूछा है, बहुत सिंपल सा फॉर्मूला है यार बच्चों। एनर्जी is basically E से दे दो या यू से दे दो, half L I square. Again अभी मैं डेरिवेशंस नहीं करवा रहा हूँ, आप लोगों को मेन फॉर्मूला याद रखने होंगे। इस बार पेपर में डेरिवेशन कम, न्यूमेरिकल कंसेप्चुअल क्वेश्चन ज़्यादा आएंगे। न्यू एजुकेशन पॉलिसी में यही है कि रट्टे नहीं लगवाने हैं, कंसेप्ट पता होना चाहिए। कंसेप्ट मतलब फॉर्मूला पता होना चाहिए मेन, ठीक है। आधे आगे और कंसेप्ट और भी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, फॉर्मूला याद रहेगा, आधे न्यूमेरिकल आधे क्वेश्चंस तो आपके वहीं हो जाते हैं। आगे बात करते हैं बच्चों, नेक्स्ट आता है आपका, हम्म, ठीक है, वही बा-, अच्छा ये क्वेश्चन ठीक है। वो पूछता है obtain the expression for EMF induced in coil having n turns each of cross sectional area A, basically cross sectional area A हो गया, rotating with a constant angular speed omega in a magnetic field B directed perpendicular to the axis of rotation. Okay, वो कहता है यार अपनी एक कॉइल है, हम्म, एक कॉइल है किसी रीजन में घूम रही है, एन नंबर ऑफ टर्न्स है उसके, ठीक है, समझ आती है वो बात, और उसकी एंगुलर स्पीड दे रखी है ओमेगा, वो भी ठीक है। मैग्नेटिक फील्ड दे रखी है direct perpendicular to the axis of rotation. Basically आपको सीधा सा निकालना होगा ईएमएफ का एक्सप्रेशन। हाँ, कैसे निकलेगा, सिंपल है, बहुत टफ नहीं है, कुछ भी नहीं है इसके अंदर। पहले तो अपने को फाई पता होना चाहिए, ईएमएफ बनता है फ्लक्स के चेंज होने से, बी ए कॉस थीटा, मैंने लिखा था अभी यहीं कहीं लिखा था, ये रहा। समझना बच्चों, हमें दे दिया एंगुलर, एंगुलर फ्रीक्वेंसी या थीटा का रिलेशन एंगुलर से निकालना पड़ेगा।
वो क्या होता है, omega is theta by T. पता है ना एंगुलर फ्रीक्वेंसी एंगुलर वेलोसिटी क्या होगा, displacement, angular displacement upon time. तो यहाँ से थीटा कितना आएगा, theta is omega into T. तो phi is equals to B A cos omega T. E कितना होता है, minus d phi by d T होता है। वैल्यू पुट करो, कहानी खत्म। क्या ही था यार इसके अंदर, B A cos omega T. अब आपको पता है कॉस का डिफरेंशिएशन इज माइनस साइन, एक माइनस ऑलरेडी है, एक आएगा वहां से डिफरेंशिएशन के बाद, तो दो माइनस बीस plus E is equals to B A sine omega T and we know that T का कॉफिशिएंट भी बाहर आता है, डिफरेंशिएशन का बहुत बेसिक रूल, तो वो भी आ गया। तो omega B omega sine omega T. अगर एन नंबर ऑफ टर्न्स दे रखे हैं, हाँ तो एन लेके चलना है यार स्टार्टिंग से ही, एन बी ए, ये भी एन हो जाएगा, यहाँ पे भी एक एन आ जाएगा। तो यार ये तो बेसिक सी चीज़ है, आप लोग बड़े आराम से कर लोगे, तो घबराना नहीं है, ठीक है। ऐसे कुछ देख लो, ओमेगा वो ओमेगा घूम जाते हो, घूमना नहीं है, कंसेप्ट आसान है और ये बड़े आराम से आप लोगों का हो भी जाना चाहिए था, ठीक है। तो ये पार्ट रब करता हूँ छोटा से, इतने में ख़त्म हो जाएंगी चीज़ें। आगे फिर नेक्स्ट क्वेश्चन उठाते हैं फटाफट से, करें आगे, अच्छे से रिवाइज कर लेना, फॉर्मुलेज लिख लिया करो, वैसे मैं लिखवा ही रहा हूँ तो कोई इशू नहीं है एज सच। अब अगला क्वेश्चन क्या आता है कि यार an aeroplane is flying horizontally from west to east. आपके रेफरेंस में बात करते हैं, अगर मैं ऐसे खड़ा हूँ आपके रेफरेंस में सामने देख रहा हूँ, हमारे लिए ये ईस्ट बच्चों ऐसे करते हैं, ये ईस्ट, ये वेस्ट और ये साउथ, ये नॉर्थ। बच्चों ये नॉर्थ और ये साउथ नहीं होता है, ये साउथ, ये नॉर्थ, ये ईस्ट, ये वेस्ट। कहाँ जा रहा है प्लेन? वेस्ट से ईस्ट में, वेस्ट से ईस्ट में आपका प्लेन जा रहा है, ठीक है। कितने वेलोसिटी से? 900 kilometre per hour. First of all इसे मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करके ख़त्म करते हैं, यहीं पे पहले यहीं मार देंगे इसे। कितना आएगा ये? 50 आएगा, 250 मीटर पर सेकेंड, ठीक है। और कुछ भी गिवन है, काफ़ी कुछ गिवन है। उसके बाद वो कहता है उसके विंग स्पैन है, आपको पता है एयरप्लेन है तो उसके विंग भी होंगे। लेंथ कितनी दे रखी है? हम्म, 20 मीटर। कितनी लेंथ है? 20 मीटर्स, राइट, हाँ ठीक है। हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट दे रखा है मैग्नेटिक फील्ड का, अर्थ्स मैग्नेटिक फील्ड का horizontal component is 5 into ten bar minus four tesla और एंगल ऑफ डिप डेल्टा कितना? 30 डिग्री। क्या ही है इसके अंदर? अब है, थोड़ा सा तो है। देखो हॉरिजॉन्टल मैग्नेटिक फील्ड ऐसे है, सॉरी डायरेक्शन क्या है, वेस्ट से ईस्ट ये जा रही, मैग्नेटिक फील्ड भी हॉरिजॉन्टल है, बट यार हमें पता है ईएमएफ निकालने के लिए जो फॉर्मूला लगता है वो होता है E is equals to B L V, and in this case ये जो आपकी एल और वी, बी और वी है, they should be perpendicular, they should be perpendicular. ये परपेंडिकुलर तो नहीं है, ये तो दोनों सेम हो गए। तो अपने को क्या करना होगा, horizontal component of magnetic field से काम नहीं चलेगा, हमें वर्टिकल कंपोनेंट लेना होगा, ठीक है, ताकि ये ऐसे हो जाए और ये ऐसे बन जाए, ठीक है। तो याद रखना बच्चों, कंसेप्ट बच्चों के दिमाग में बहुत घूमता है कि यार हॉरिजॉन्टल क्यों नहीं लिया, वर्टिकल क्यों लिया, हम हॉरिजॉन्टल से भी कर सकते थे, नहीं कर सकते थे, रीजन समझा दिया मैंने, ये ऐसे है, दिस शुड बी परपेंडिकुलर। तो क्या करें, बी की जगह यहाँ पे क्या आ जाएगा, बी वी, बस क्या आ जाएगा, B V, vertical component. Now what is the relation between horizontal component and vertical component? If you have completed my revision lecture 1920, yeah, in which I have covered these topics, uh, Earth's magnetism, right? तो उसके अंदर ये सारे कुछ था। So relation between this horizontal component and vertical component is BV upon BH. So BV is basically BH tan delta. We can simply put the values BH tan delta, L की वैल्यू कितनी है, 20 मीटर्स। चलो अभी नहीं करते हैं। Is BH, BH is um, 5 into 10 power minus 4, tan delta tan 30, 1 upon root 3, सीधी सीधी वैल्यू पुट कर रहा हूँ बच्चों में। उसके बाद आपका आता है L 20 मीटर्स, उसके बाद आता है आपका V जो कि है 250। आफ्टर सॉल्विंग दिस, थोड़ा बहुत सॉल्व करो, मेहनत करो, you will get 5 by 2 root 3, ऐसा कुछ आप लोगों का आंसर आ जाएगा। सॉल्व करोगे तो आ जाएगा बेसिकली 2.5 करके जो भी आएगा आप लोगों को फाइनली आंसर ये मिल जाना चाहिए, ठीक है। ये था आपका सिंपल सा क्वेश्चन। आगे बात करते हैं, अच्छे से याद रखना कि यार ये वर्टिकल हॉरिजॉन्टल मैग्नेटिक फील्ड में से कौन सी लेनी होती है, कंसेप्ट याद रखोगे तो हो जाएगा, क्योंकि इस टाइप के और भी क्वेश्चंस हैं बट वो प्रीवियस ईयर में नहीं आए हुए, मेरा टारगेट प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस हैं, तो वो अच्छे से करोगे, इतना करके जाओगे बहुत है। सारी REVISION SERIES देख जाओ, 8 दिन के अंदर तो बच्चा जीरो से स्टार्ट करके REVISION SERIES खत्म करके भी 70 में से 50 ले लेगा अगर ढंग से करोगे तो, तो हो जाएगा यार। मतलब इससे अच्छे डेट शीट आ ही नहीं सकती आप लोगों के लिए। अगर अब भी नहीं करोगे तो यार आप लोगों की प्रॉब्लम है, वो बहुत मुश्किल हो जाएगा फिर तो। आगे क्वेश्चन है 2020 में आया हुआ है, क्वेश्चन आसान है। क्वेश्चन ये कहता है number of turns of a solenoid are doubled, okay ठीक है, without changing its length and area, length और एरिया में कोई चेंज नहीं, नंबर ऑफ टर्न्स को डबल कर दिया। self induction बताओ कितना टाइम्स हो गया, विल बिकम डैश टाइम्स। ये रहा अपना फॉर्मूला, कहाँ गया, ये रहा। तो फॉर्मूला लगाओ, L is equals to mu naught N square A by L, है ना भाई, ठीक है। नेक्स्ट केस में जो एन डैश है, जो नया वाला है, वो डबल हो गया, मैं बता रहा हूँ पेपर में कैसे लिखना है, आधों ने तो आंसर सोच लिया होगा इसका, लेकिन लिखना कैसे, अटेम्प्ट कैसे करना है। अब जो एल डैश होगा वो क्या होगा, mu naught N dash square A by L. आप एक चीज देखो, म्यू नॉट इज कांस्टेंट, कुछ नहीं छेड़ा मैंने, ए और एल कांस्टेंट क्वेश्चन में गिवन है, चेंज क्या हो रहा है सिर्फ एन, तो वो चेंज कर दिया मैंने। L dash mu naught N square की जगह two N A by L, L dash is 4 बाहर आया, mu naught N square A by L, L dash is 4 into ये पूरा का पूरा फैक्टर ही क्या आपका एल। तो आप देख सकते हो जो नया वाला इंडक्शन आया है, कोएफिशिएंट ऑफ self induction आया, it is 4 times the previous one. पहले वाले से कितने टाइम्स है वो 4 टाइम्स है। साइड हो जाता हूँ, स्क्रीनशॉट लेके नोट कर लिया होगा, ठीक है। आगे करते हैं, नेक्स्ट आपका फटाफट से क्वेश्चन बनाते हैं जो कि है नेक्स्ट इज ओके, ऐसे फटाफट से करते जाएंगे, आराम से होता जाएगा। ओके, क्वेश्चन बड़ा सिंपल सा है यार। क्वेश्चन यही है कि मैग्नेटिक फ्लक्स दे रखा है, मैग्नेटिक फ्लक्स, uh, CBSE sample paper 1920 जो लास्ट ईयर वाला था। Magnetic flux linked with a coil changes by 2 into ten power minus two weber when the current changes by 0.01 ampere, self inductance is. बहुत सिंपल सा है यार ये तो। फ्लक्स दे रखा है कितना, 2 into ten power minus two webers, okay, और आपको दे रखा है करंट भी दे रखा है, तो क्या ही बचा है इसके अंदर, 0.01 एम्पेयर, राइट। एल निकालना है, एल तो फाइव बाई आई होता है, L is five by I, यहीं से निकल सकता है, देख लो, phi is equals to L I, L is equals to phi by I, खत्म हो गया ये तो यहीं पे। 2 into ten power minus two upon zero point zero one, और 0.01 can be written as again ten power minus two, L कितना आ गया 2, यूनिट्स आर इंपॉर्टेंट, हेनरी, क्या हो जाएगा हेनरी। टफ तो देखो बच्चों ये है नहीं, अगर आपको थोड़ा सा भी कंसेप्ट याद है तो इस यूनिट के क्वेश्चंस करने बिल्कुल बहुत ही ज़्यादा इजी है यार। एक क्वेश्चन हो रहा है आपके सामने, ये इस साल के sample paper, latest sample paper में है। आप देखो 2021 वाले सैम्पल पेपर में क्वेश्चन क्या था, वही सोलिनॉइड है, एन लूप्स हैं, आयरन कोर है, करंट आई है। शॉर्ट करके बता रहा हूँ मैं क्योंकि बीच की कहानी कोई नहीं सुनता, कोई नहीं पढ़ता, मेन चीज है वो देखते हैं। If the current through this solenoid is reduced to half, okay, what change would you expect in inductance L of the solenoid? वो कहता है करंट कम कर दिया, आ, ये जो self induction वाला ये बनाया था, करंट आधा कर दिया तो क्या फ़र्क पड़ना चाहिए इंडक्शन पे। अब बच्चों आप लोग गलती करोगे इसमें, मैं बता रहा हूँ। हमें पता है ये फॉर्मूला है phi is equals to L I. आप लोग क्या करने वाले हो मैं पहले ये बता रहा हूँ। आप लोग करोगे L is equals to phi by I, जो कि अभी हमने ये किया है। आप कहोगे यार करंट आधा हो गया, तो आई बाई टू करके ऊपर भेज देंगे तो आप बोल दोगे यार जो नया वाला इंडक्शन है वो उसका ट्वाइस हो गया है ना। यही आ रहा है दिमाग में, बिल्कुल आना चाहिए, यही आना चाहिए पहले तो कुछ तो आए कम से कम। ये नहीं कि पता ही नहीं है क्या पूछा और क्या करना है, ये नहीं कुछ स्ट्राइक किया इट्स ओके, करेक्ट मैं करवाता हूँ। आपके दिमाग में आएगा करंट को आधा किया तो ये ऐसे कुछ हो जाएगा, फिर सिनेरियो आना चाहिए। लेकिन बच्चों ये नहीं होता। रीज़न क्या है, ये फॉर्मूला यूज़ ही नहीं करना, हमें फॉर्मूला यूज़ करना होगा ये वाला। सबसे ज़्यादा डाउट आएगा आपके दिमाग में, यार ये क्यों, ये क्यों नहीं, बहुत आता है। एक बच्चे क्या करते हैं, दो तीन रिलेशन निकाल लेते हैं, यार ये वाला रिलेशन भी तो लग सकता है, ये क्यों नहीं लगाया, वो क्यों नहीं लगाया। मैं बताता हूँ ये रिलेशन आया कैसे। Phi is proportional to I. जब आपको पता है प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट, प्रोपोर्शनैलिटी को रिमूव करते तो क्या आता है, प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट। इस एक्सप्रेशन के अंदर ये कांस्टेंट है यार, ये क्या है, कांस्टेंट है, इसकी डिपेंडेंस थोड़ी ना इसके ऊपर, इन दोनों के ऊपर ये डिपेंड नहीं करता। यहाँ तो खुद ये कांस्टेंट की तरह एक्ट कर रहा है, इसका अलग से एक्सप्रेशन डिराइव कर रखा है जो कि ये है। हाँ, इन फैक्टर्स पे डिपेंड करता है वो। तो समझने है ये चीज़, जहां पे ये कांस्टेंट की तरह बिहेव कर रहा है उस एक्सप्रेशन से आप इसके डिपेंडेंस बाकी फैक्टर से नहीं उठा सकते, इन फैक्टर से उठाओ, क्योंकि वहां तो कांस्टेंट है, यहाँ कांस्टेंट थोड़ी ना है। समझो ये चीज़ को, ठीक है। एक सिंपल एग्जांपल देता हूँ यार। तो पहले तो ये लगेगा formula mu naught N square A by L. क्या यहाँ पे कोई आई है? नहीं है, तो आंसर क्या आएगा, नो चेंज, कोई चेंज ही नहीं है, करंट पे डिपेंड ही नहीं करता यार वो, सीधी सी बात तो ये है, करंट पे डिपेंड करता है फ्लक्स, सीधी सी बात ये है, एल डिपेंड नहीं करता है। एक और छोटा सा एग्जांपल देता हूँ, अगर आप लोगों को ये बात नहीं समझ आई है कांस्टेंट का क्या चक्कर है। वैसे मैंने बता दिया कि यहाँ कांस्टेंट है, कांस्टेंट की डिपेंडेंस नहीं दिखा सकते आप ऐसे। एक बात बताओ, V is equals to I R आता है, चलो छोड़ो, उससे पहले V is proportional to I आता है, फिर आता है V is equals to I R. क्या मैं यहाँ से कह दूं R is equals to V by I? मैं ये नहीं बोल सकता कि आपका जो रेजिस्टेंस है वो करंट पे डिपेंड करता है। एक्चुअली में ये नहीं होता है बच्चों, होता क्या है, रेजिस्टेंस का तो अलग ही फॉर्मूला है, M L upon N E square A tau. Resistance in factors पे डिपेंड करता है और रेजिस्टेंस इन फैक्टर्स पे डिपेंड करता है, R is rho L by A, resistance तो इन फैक्टर पे डिपेंड करता है। समझ रहे हो ये चीज? आप ये नहीं कह सकते यहाँ से, क्योंकि आर तो कांस्टेंट की तरह ट्रीट करते हैं ना, सेम फंडा यहाँ पे है। तो कभी भी आपको रेजिस्टेंस की वेरिएशन बोले तो आप ये चेक करोगे, ये चेक करोगे, ये चेक नहीं करोगे। हाँ वो अलग बात है कि करंट ज़्यादा होता है तो रेजिस्टेंस कम होता है, वो तो डेफिनेशन ही है यार, बट उसका फंडा ये रहता है, याद रखनी है ये चीज़, ठीक है। तो वो गड़बड़ नहीं करेंगे हम लोग। मैंने आपको ये बहुत बड़ी बात समझा दी आज कि कांस्टेंट और उसकी वेरिएशन को कैसे देखते हैं, ठीक है। चलो तो अब आपका एक लास्ट क्वेश्चन करते हैं आज का, फिर आगे कंटिन्यू करेंगे और भी क्वेश्चंस लेंगे, नहीं तो बहुत बड़ा लेक्चर ऑलरेडी हो चुका होगा, और बड़ा नहीं करेंगे, नेक्स्ट में इसे कंटिन्यू करेंगे और फिर मैं ऑल्टरनेटिंग करंट एंड ऑल भी उठाऊंगा। धीरे धीरे चलता रहेगा, आप लोगों का टाइम है, आराम से देखते रहना जब भी आपको मौका लगे।
आप किसी भी साल में देख रहे हो, मैं 2021 में ये लेक्चर बना रहा हूँ, आप 2030 में भी देख लो, अगर सिलेबस वही है तो कंसेप्ट भी यही है, काम आएगा आप लोगों के। तो एक सिंपल क्वेश्चन ये आया हुआ है, inductance of a coil is directly proportional to, inductance मतलब एल, फर्स्ट इट्स लेंथ, क्या लेंथ पे डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है? नहीं। Second number of turns, okay. Third resistance of a coil, नहीं दिख रहा। Square of number of turns, fourth option दिखा आपको, square of number of turns, formula याद है तो क्वेश्चन खत्म। इंडक्टेंस किस पे डिपेंड करता है, कोई सा भी पूछ ले वो, यहाँ पे भी स्क्वायर कर सकते हो, N one N two, basically क्या हो रहा है, दो एन है तो स्क्वायर हो सकता है, नहीं तो अदरवाइज यही लगा लो ना यार, जब कुछ नहीं बोल रहा तो आप सीधा ये लगाओ। इंडक्टेंस ऑफ अ कॉइल बोला है तो self induction ही लगेगा, अ कॉइल बोला है सिंगल कॉइल, तो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसके हुआ, square of number of turns के। अगेन क्या बोला था मैंने, फॉर्मुलेज याद हैं तो क्वेश्चन हो जाएंगे। सबसे मेन आपको ध्यान फॉर्मुलेज पे देना है, डेरिवेशन करोगे फॉर्मुलेज याद रखोगे, बार बार फॉर्मुलेज लिख लिख के देखो, मेन काम यही होता है, बहुत कुछ पेपर में क्लियर हो जाएगा आप लोगों को। So guys this was all about from today's lecture. तो आई होप आप लोगों को सारा का सारा कंसेप्ट समझ आ गया होगा। आगे भी बढ़िया बढ़िया इसी तरीके से आप लोगों को समझाऊंगा चीज़ें, और सारे के सारे वही क्वेश्चन है, टू द पॉइंट बात कर रहा हूँ मैं स्टार्टिंग से कि यार ये आता है, ये आ चुका है, इधर उधर के फालतू चीज़ें मैं कुछ नहीं पढ़ा रहा, फालतू की बात भी नहीं कर रहा, थोड़ी सी अभी कर रहा हूँ बस, लेकिन आपको वो सुननी ज़रूरी है। सिर्फ पढ़ाई पढ़ाई नहीं, किस तरीके से करना और क्या करना ये बहुत इंपॉर्टेंट रहता है। तो मिलेंगे आप लोगों से नेक्स्ट में Revision lecture नंबर 22 में, इसको आगे और कंटिन्यू करेंगे और भी देखते हैं कुछ अच्छी अच्छी चीज़ें करेंगे, तो बीच बीच में और अच्छी वीडियोस भी मैं आप लोगों के लिए प्रिपेयर कर ही रहा हूँ, तो वो भी जल्दी अपलोड करूँगा। So guys all the best from my side, bye bye and take care.